Today we talking about sandhi shareer. Sandhi shareer मतलब joint. ओके, मॉडर्न में तो अपन को पता है कि जैसे shoulder joint, wrist joint, elbow joint ये कैसे बनते हैं, है ना। लेकिन अकॉर्डिंग आयुर्वेद के अनुसार संधि के बारे में क्या बताया गया है। ओके, तो फर्स्ट बात करते हैं अपन परिभाषा। परिभाषा है ना, तो परिभाषा में देखना, देखो दो या दो से अधिक अस्थियों के सिरे आपस में आके मिलते हैं ना जहाँ पे, उसको बोलते हैं संधि। तो देखो जैसे ये स्केपुला है, ये ह्यूमरस है। अब यह ह्यूमरस का अपर एंड मतलब एंड ही तो है, और ये भी स्केपुला का एंड है। तो देखो इनके सिरे आपस में मिलके मिल रहे हैं ना, इसको बोलते हैं अपन joint, संधि। ओके, इसको बोलते हैं संधि। और ये कौन सा, कौन सी संधि है? शोल्डर joint, मतलब अंश संधि, है ना। तो देखो दो या अधिक, दो या अधिक अस्थियों, अस्थि मतलब बोन, अस्थियों के सिरे आपस में मिलते हैं। ओके, उसको बोलते हैं अपन संधि। इसका एक छोटा सा कोटेशन है, याद कर लेना। अस्थि संयोग स्थानम, जहां पर अस्थियों का संयोग होता है ना, उस स्थान को बोलते हैं अपन संधि। ओके, ये छोटा सा कोटेशन याद कर लेना। अस्थि संयोग स्थानम, अस्थियों का संयोग जहाँ पे होता है ना, उस स्थान को बोलते हैं संधि। ओके, अब नेक्स्ट बात करते हैं अपन प्रकार, है ना, संधियों के प्रकार। देखो मॉडर्न में तो अपन को पता है कि फाइब्रस joint हो गया, साइनोवियल joint हो गया, कार्टिलेजिनस joint हो गया, सूचर हो गए, है ना। लेकिन आयुर्वेद के अनुसार संधियों के प्रकार। ओके, तो देखो फर्स्ट बात करते हैं अकॉर्डिंग मूवमेंट के अनुसार, मतलब उसमें कितनी गति हो रही है, कि संधि में कितनी गति हो रही है, इसके आधार पर प्रकार। तो आपको पता है एक तो अगर गति होती है उसको चल बोलते हैं, और गति नहीं होती है उसको स्थिर या अचल बोलते हैं, है ना। तो अकॉर्डिंग गति के अनुसार, मूवमेंट के अनुसार दो प्रकार की होती है, जिसमें ज़्यादा गति होती है उसको चल, और जिसमें गति नहीं होती है उसको स्थिर। तो मूवमेंट किसमें होता है आपको पता है, जैसे नी joint है, नी joint हो गया और शोल्डर joint हो गया, शोल्डर joint, इनमें गति होती है ना। स्थिर, स्थिर जैसे मैं बात करूँ कपाल की, मतलब ब्रेन के joint होते हैं ना, उनमें गति नहीं होती। सूचर होती है, उनके बीच में joint होता है तो उनमें गति नहीं होती है ना। तो कपाल की, कपाल मतलब ब्रेन, कपाल की संधि। ओके, ये हो गया। ये होने के बाद में सेकंड बात करेंगे, ये तो मूवमेंट के अनुसार। अब अब नेक्स्ट बात करेंगे अपन रचना, अकॉर्डिंग रचना, मतलब रचना मतलब anatomy, T O M is very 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 N A T O M I, very very important. Okay, यह बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। रचना के अनुसार मतलब वहाँ पे कौन कौन सी स्ट्रक्चर है ना, एनाटॉमी मतलब कौन कौन सी स्ट्रक्चर है, तो उसके अनुसार संधि के प्रकार इज वेरी वेरी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ना। इसका क्वेश्चन आता है कि संधियों के प्रकार लिखिए अकॉर्डिंग एनाटॉमी या रचना के अनुसार। ओके, तो टोटल आठ प्रकार होती है इसके, याद रखनी है। ओके, इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा कि संधियों के प्रकार आठ प्रकार की होती है ना। ये याद हो चाहे नहीं हो कोई बात नहीं है, लेकिन ये याद होना जरूरी है। ओके, तो आठ प्रकार कौन कौन सी है देखो, कोर, उल्लूखल, इनको मॉडर्न में क्या बोलती है वो मैं आगे बताऊंगा। ओके, कोर, उल्लूकल, सामुदग, परतर, तुन सेवनी, वाई सतुंड, मंडल और संकावत, संकावत। ओके, दिस इज आठ प्रकार, ये आठ प्रकार है संधियों के। ओके, याद करना है, कोर, उल्लूकल, सामुदक, परतर, तुन सेवनी, वाय संतुंड, मंडल और संकावत। ओके, अब एक एक के बारे में अपन बात करती है कि कोर किसको बोलती है, उल्लूकल किसको बोलती है। तो फर्स्ट कोर, कोर संधि। ओके, तो कोर संधि को अपन अगर मॉडर्न से कोरिलेट करें ना तो इसको बोलती है हिंज joint. हिंज joint का मतलब है जो जिसकी मूवमेंट एक ही तरफ होती है ना, ऐसे जिसकी मूवमेंट एक ही तरफ होती है बस ऐसे, आ, पीछे की ओर नहीं होती है ना। ये तो पीछे की ओर हो रहा है लेकिन पीछे की ओर नहीं होती, जैसे एल्बो joint है ना, एल्बो joint होता है ना, इसकी मूवमेंट एक ही तरफ होती है, पीछे की ओर नहीं होती, उनको बोलती है हिंज joint. तो अब इसमें कौन कौन से आ जाएंगे देखो, हिंज joint में आ जाएंगे एक तो अंगुली मतलब फेलेंजस के बीच में joint होता है, कलाई मणिबंध संधि होती है, वरिष्ठ joint, गुल्फ एंकल joint होता है, जानू नी joint होता है, और कर्पूर वरिष्ठ joint, ओके, वरिष्ठ joint हो गया। कर्पूर का मतलब होता है एल्बो joint, ओके। तो यह है कोर संधि में आती है जिसका मूवमेंट एक ही तरफ होती है, ओके। सेकेंड बात करती है अपन उल्लूखल, तो ये होता है ball and socket joint, ball and so C K E T socket joint, है ना, ये इंपॉर्टेंट है, बॉल एंड सॉकेट joint. तो ये आपको पता है इसमें सभी प्रकार की गति होती है ना, थ्री सिक्स जीरो डिग्री पे, है ना, जबकि इसमें हो रही थी वन एट्टी डिग्री पे, ओके, इसमें थ्री सिक्स जीरो डिग्री पे। तो देखो इसमें आपको पता है कक्षा हो गया, वर्षण हो गया, मतलब इसमें नी joint आ जाएगा, है ना, नी joint आ जाएगा और हिप joint आ जाएगा, ये हो जाएगा इसमें, जैसे मैंने बताया था ना ये वाला, ये शोल्डर joint होता है ना, ये भी इसका एक प्रकार है। कक्षा, कक्षा का मतलब शोल्डर joint ही है ना, अंश संधि बोल दो चाहे कक्षा बोल दो। वर्षण का मतलब होता है हिप joint ही होता है, ओके, याद रखना है आपको। और दांतों के उल्लूखल, है ना, ये दांतों के बीच में जो joint होता है ना वो भी, ओके, ये हो गया उल्लूखल। थर्ड हो गया सामुदक, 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 इसको बोलते हैं M P A thresis, okay, A M P H I A R T H R O S I S, okay. इसमें कौन सा आ जाएगा, अनस्पीड, है ना, ये याद ही रखना है आपको, गुद, भग और नितंब, ओके, ये चार आती है, चार संधि, चार संधि आती है सामुदक में, ओके, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, ये ज़्यादा याद हो चाहे नहीं हो, लेकिन ये लोकल इंपॉर्टेंट है, ओके। ये हो गए थ्री अपने सामुदक, सामुदक हो गया। सामुदक होने के बाद में नेक्स्ट बात करेंगे अपन फोर्थ पत्थर। पत्थर का मीनिंग होता है जो मतलब एक दूसरे पे खिसक सकती है ना, एक दूसरे पे, जैसे ये भी हो गए, ये भी हो गए, अब ये इधर उधर हो सकती है ना इन दोनों के बीच में। तो इसका एग्जाम्पल हो जाएगा ग्रीवा, मतलब एटलो ऑक्सीपिटल joint, ओके। और पृष्ठवंश मतलब जो अपनी वर्टिब्री कॉलम होती है ना, उनके बीच में जो joint होता है ना उसको बोलती है पृष्ठवंश। तो ये भी हो गया, आपको पता है, ओके, ये हो गया पत्थर। फिर नेक्स्ट देखते हैं अपन तुन सेवनी। सेवनी का मतलब क्या होता है, सूचर होता है, आपको पता है, सूचरल joint मतलब जो अपने ब्रेन में होता है ना, तो ये तो अपने सिर में होते हैं, अपन को पता ही है, सूचर के बीच में जो joint होता है। कट्टी कपाल, ओके। और सिक्स आ जाएगा वाई सतुंड, वाय सतुंड ये इंपॉर्टेंट है। टी एम जे ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये मॉडर्न में पूछते हैं ना इसका कि टी एम जे जॉइंट को समझाइए, मतलब tempo mandibular, D I B U L A R joint, tempo mandibular joint, ये बहुत इंपॉर्टेंट है ना। इसमें आता है हनु के दोनों ओर, है ना, जो हनु का मतलब जो, जो इन जबड़ा, ओके, हनु के दोनों दोनों ओर होता है ये वाय सतुंड, टेम्पो मेंडिबुलर जॉइंट बोलते हैं इसको, ये इंपॉर्टेंट है ना। और सेवन आ गया मंडल, मंडल में क्या आ जाएगा, देखो कंठ आ जाएगा, लरिंग्स हो गया जैसे, है ना, हार्ट आ जाएगा, नेत्र आ जाएगा, आई में दो जॉइंट होता है, क्लोम नाड़ी, ओके, ये हो गया अपना मंडल। मंडल होने के बाद में एट बात करेंगे संकावत। अब संकावत का मतलब क्या होता है, संकावत मतलब इस संधि की है ना स्ट्रक्चर ईयर पिन्ना, अपनी ईयर पिन्ना होती है ना उसके उसके समान होती है, इसलिए इसको संकावत बोला है। संकावत का मीनिंग ही होता है सुनना, है ना, तो इसमें आ जाएगा स्रोत, स्रोत का मतलब ही सुनना होता है, और श्रृंगाटक, ओके, स्रोत और संगावट, और ये संकावत आकार की होती है, शंख आकार की होती है ना। तो ये हो गए अपने जॉइंट, मतलब संधि। संधि के आठ प्रकार होते हैं, ये मैंने बता दिए, ये इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा कि आठ प्रकार है, उनके नाम और उनमें कौन कौन सी संधि आती है वो, है ना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब देखते हैं अपन संधि, ये तो अपन ये प्रकार देख लिए ना। अब देखिए संधियों की संख्या, आठ प्रकार की संधियां थी, अब इनकी संख्या कितनी होती है पूरी बॉडी में, है ना। तो पूरे शरीर में दो सौ दस जॉइंट होते हैं, इंपॉर्टेंट है देखो ये। इससे पहले मैंने बताया था कि अस्थि शरीर मतलब बोन, तो बोन के प्रकार और बोन की संख्या, और यहाँ पर है संधियों के प्रकार और संधियों की संख्या, इनमें कंफ्यूज नहीं होना है बिल्कुल भी, ओके। तो संधियां होती है दो सौ दस, ओके। कहाँ कहाँ पे, वही आयुर्वेद, आयुर्वेद में अपनी बॉडी को क्या बोल रखा है, सडंग, सडंग के अनुसार देखना है अपन को, है ना। तो सडंग में शाखा आ जाएगी और क्या आ जाएगी, कोष्ठ आ जाएगा। कोष्ठ यानी pelvic cavity, thoracic cavity, abdomen cavity. शाखा में अपर लिम्ब और लोअर लिम्ब, और उदर व जत्रु मतलब जो नेक होती है ना उसके ऊपर जत्रु, उदर व जत्रु, ओके। तो अब देखो दो सौ दस होती है तो शाखा में होती है sixty eight, sixty eight joint होती है। कैसे होती है वो मैं बताऊंगा आपको। कोष्ठ में होता है फिफ्टी नाइन जॉइंट, है ना। ऐसे ही संधियां हैं, है ना, संधियां भी तीन सौ साठ, तीन सौ, दो सौ दस, दो सौ छः है। संधियां नहीं मतलब जो वो अस्थियां, अस्थियां भी तीन सौ साठ संख्या, अस्थियों की संख्या तीन सौ साठ चरक के अनुसार, और तीन सौ सुश्रुत के अनुसार, मॉडर्न के अनुसार दो सौ छः, है ना। और वो भी बता रखी है कोष्ठ में कितनी होती है, शाखा में कितनी होती है। तो ये है ना, कंफ्यूज नहीं होना बिल्कुल भी, ओके।
कंफ्यूज नहीं होना है बिल्कुल भी। उदर व जत्रु में होती है एटी थ्री। ओके, तो देखो अब शाखा में सिक्सटी एट मतलब चार है, चार शाखा होती है, दो अपर लिम्ब दो लोअर लिम्ब, तो इसका मतलब एक हाथ में हो गई सत्रह, एक हाथ में कितनी हो गई सत्रह, तो सत्रह और चार होती है तो सिक्सटी एट हो गया। तो शाखा में होती है सिक्सटी एट, कोष्ठ में फिफ्टी नाइन और उदर जत्रु में एटी थ्री। ओके, तो एक में होती है सत्रह तो चार में सिक्सटी एट। ओके, अब देखो आपको बताया इसमें तीन जॉइंट फेलेंजस के बीच में, इसमें थ्री, इसमें थ्री, इसमें थ्री, और ये अपना थंब होता है इसमें होती है टू, तो ये कितने हो गए फोर्टीन। ओके, और आपको पता है एक होता है वरिष्ठ जॉइंट, एल्बो जॉइंट और शोल्डर जॉइंट, थ्री है, तो कितनी हो गई सत्रह, तो अब एक लिम्ब में हो गए सत्रह, तो चार में सिक्सटी एट। ओके, ये एकदम आयुर्वेद, आयुर्वेद मतलब एकदम आयुर्वेद वाला मॉडर्न के अनुसार करेक्ट हो रहा है एकदम, है ना, याद रखना है ये। तो इसमें कौन कौन से आ जाएंगे, हाथ में हो जाएंगे चौदह और एक हो जाएगी मणिबंध संधि, मणिबंध, और एक तो मणिबंध हो जाएगी और फिर हो जाएगी और कौन सी, ये अपना वरिष्ठ जॉइंट, एल्बो जॉइंट, इसको बोलते हैं गुल्फ, सॉरी गुल्फ को बोलते हैं अपन, सॉरी सॉरी सॉरी, ये हो गया। अब तीन कौन से हो गए, गुल्फ हो गया। अब पैरों में अलग होंगे और हाथ में अलग होंगे, ये आपको पता है, क्योंकि गुल्फ यानी एंकल जॉइंट और जानू यानी नी जॉइंट, वर्सन यानी हिप जॉइंट, है ना। और ऐसे ही ये पैर में हो गए तीन, और ऐसे ही हाथ में हो जाएंगे वरिष्ठ जॉइंट, एल्बो जॉइंट और शोल्डर जॉइंट। ओके, तो दूसरे हाथ में भी वरिष्ठ joint, elbow joint, shoulder joint, जबकि पैर में गुल्फ यानी एंकल जॉइंट और नी जॉइंट और हिप जॉइंट। ओके, तो ये हो गए सिक्सटी एट अकॉर्डिंग मॉडर्न के अनुसार भी एकदम करेक्ट हो रहा है। ओके, अब कोस्ट में फिफ्टी नाइन, तो कोस्ट में कैसे हो रहा है देखो, पृष्ठ वंश, पृष्ठ वंश में हो रहा है चौबीस, मतलब वर्टिब्री कॉलम है ना, वर्टिब्री कॉलम के बीच में होता है ना, तो ये चौबीस होता है, ये भी एकदम करेक्ट है। और श्रोणी फलक, श्रोणी फलक में होता है तीन, मतलब जो अपनी पेल्विक कैविटी होती है ना उसमें तीन होता है, जबकि अकॉर्डिंग मॉडर्न के अनुसार तीन नहीं होता, मॉडर्न के अनुसार होता है चार। देखो ये है अपनी हिप, हिप बोन और पीछे है सेक्रल और ये है कोकिक्स। ओके, और आगे ये कहाँ पे मीट हो रही है, symphysis, symphysis pubic. Okay, symphysis pubic. तो देखो सेक्रम और कॉकिक्स के बीच में सेक्रोकोक्सीजियल joint, एक तो ये हो गया। और अब इनके हिप बोन और इनके बीच में भी होगा ना, तो इलियोसेक्रल joint, इधर भी होगा इलियोसेक्रल joint, इधर भी इलियोसेक्रल joint, तो दो ये हो गया। ओके, और एक ये आगे की ओर प्यूबिक सिम्फाइसिस joint. तो मॉडर्न के अनुसार फोर हो रही है पेल्विक कैविटी में, जबकि आयुर्वेद में बता रखा है थ्री। ओके, तो ये याद कर लेना। और फिर पार्श्व, पार्श्व में होता है चौबीस, पार्श्व का मतलब होता है रिप्स, है ना, इनमें भी चौबीस होता है। और वर्क्स में होते हैं आठ, वर्क्स में होते हैं आठ। ओके, ये हो गया कोस्ट में फिफ्टी नाइन, आ गया समझ में। अब उदर व जत्रु, उदर व जत्रु मतलब ब्रेन, इसमें होता है एटी थ्री। तो देखना एटी थ्री कैसे होते हैं, उदर व जत्रु में कितने होते हैं एटी थ्री। तो सबसे पहले ग्रीवा में एट, ग्रीवा यानी गर्दन एक, और दंतमूल इसमें भी बत्तीस, ये बॉल सॉकेट joint है आपको बताया। और नासा नोज में एक, और हनु जा इसमें दो, मुर्दा इसमें एक, ये याद करना पड़ेंगे यार आपको, है ना। और कंठनाड़ी इसमें होता है एक, और गंड कर्ण और शंख इसमें होते हैं छः, सिर कपाल मतलब सूचर इसमें होते हैं पाँच, जबकि सूचर होते हैं छः, आपको पता है। ओके, ये हो गया। और ये हो गया उदर जत्रु एटी थ्री। ओके, तो यह संधियों के दो सौ, संधियों की संख्या दो सौ दस अपन ने देख ली कि शाखा में सिक्सटी एट, कोस्ट में फिफ्टी नाइन और उदर जत्रु एटी थ्री। ओके, और संधियों के प्रकार आठ प्रकार के होते हैं, ये भी देख लिया। कोर, उलुकुल, सामुगद, परतर, तुर, सेवनी, वाय, सतुंड, मंडल और शंखावत। ओके, और इनके अंदर कौन कौन से joint आती है वो भी देख लिया, है ना। तो संधियों में है ना दो ही चीज़ इंपॉर्टेंट है। देखो संधियों में दो ही चीज़ इंपॉर्टेंट है, एक तो है संधियों के प्रकार, आठ प्रकार की होती है, और एक है संख्या जो दो सौ दस होती है। वैसे ही अपन ने इसके पहले वीडियो में पढ़ा था अस्थि शरीर, अस्थि शरीर मैं यहीं पे बता देता हूँ आपको, है ना, क्योंकि अस्थि शरीर और संधि शरीर में कंफ्यूज होते हैं अपन कि अस्थियों का इसमें कर देती है संधि में, संधियों का अस्थि में कर देती है। तो ऐसे ही अस्थि इसके प्रकार तो टोटल फाइव प्रकार की थी, और इसकी संख्या तो संख्या अकॉर्डिंग चरक के अनुसार तीन सौ साठ, संधि अस्थि मतलब बोन की संख्या तीन सौ साठ चरक के अनुसार, और सुश्रुत के अनुसार थी तीन सौ साठ तीन सौ, और मॉडर्न के अनुसार दो सौ छः। ओके, तो यह है बोन और यह है joint, याद करना है अपन को, है ना। बोन की संख्या होती है, प्रकार होते हैं पाँच, जबकि संधियों के प्रकार होते हैं आठ। और मूवमेंट की बात करें ना तो चल और अचल, ये दो प्रकार होते हैं, है ना। याद करना है या कंफ्यूज नहीं होना है बिल्कुल भी। ओके, तो this is sandhi shareer.